हेलो, नमस्कार, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज में आपके लिए खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ इस यूटूब में आज मैं आपको बताता हूँ कि देशी कपास की विगयनी खेती कब और कैसे करे और कौन-कौन सी सावधा नहीं रखे अगर आप देशी कपास की विजाई करते हो तो विजाई कि इसमें कौन-कौन सी सावधा नहीं रखे जिससे कि विज़गां को 900 पर 30 सत्तक हो जिससे कि हमें कम खर्च वा कम समय में जादा से जादा फसलगी पैदावार प्राप्त हो जिससे कि हमें अच्छ इनकम प्राप्त हो इस वीडियो को अंतक जुरूर देखे टाड करते हैं, यहां देशी कपास के किसमें 15 अपरे से शुरू होती है विजाई, अरियाना में मुख्यत कपास के तीन तरह की बीज किसानों की तरफ से प्रियूब किये जाते हैं, जिसमें नर्मा बिट्टी कोटन तदा देशी कपास सामिल है, कपास के सभी विजों की की वित्य मदद देती है इस मदद को प्राप करने के लिए राज्य कैसे किसानों को मेरी किसल मेरा विवरा पूर्टल पर रेजिस्ट्रेशन कराना होता है रेजिस्ट्रेशन के प्रकिरिया 25 जनुवरी से शुरू होती है और 30 महीं तक रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं जानकार बाब भी सुंडी बनिया समस्या कपास अर्याना में प्रमुख नकदी फसल है जिससे अर्याना के किसान थोड़ी नमकिन वा कमज़ोर भूम में सबलता पुरुक उगा रहे हैं धान की तुलना में इसमें लागत कम रहती है जबकि बजार में इसका बाउत धान से अधिक करता ऐसे में किसाम कपास की तरफ दिकास कर्षित हुए है लेकिन वित्य कई वर्सों में उत्तरबात में होने वाले कपास की फसल पर गुलाब भी सुन्डी लग जा रही है जिसमें कपास की फसल खराब हो जा रही है जिसको देखते हुए वित्य कुछ समय से विसे से गुलाब भ पर जोड़ दे रहे हैं वहीं इसी भी चर्यान को आज हम बात करते हैं देशिक्वास की वराइटी मोहिनी की यह वराइटी सक्तिवर्दक आइबराड शिट्स प्राइवेट लिम्टेट के द्वारा बनाई गई है इसका पूदा फिलाउदावर होता है इसमें 22-25 फल दारक स सकाय होती है इसके टिंडे का वजन 2-3 ग्राम तक होता है इसमें 4-5 ताड़ी होती है इसके पकने की अवद्दी 150-165 दिन तक ही होती है यह कम समय में पकने वाली किसम है देख जानकार यह तो आप संपर करे 062-23563 सक्तिवर्दक आइबरीड शिट्स प्राइबिट मुहिनी ने उत्तरी बार्द में AAH-1 की तुनला में अधिक थता अरियाना में AAH-1 से अधिक थता C-1-C-R से अधिक थता राजस्तान में राज DS9 से अधिक पैदावार दी है यह किसम उत्तरबाद का जोनल चेक है कली वाब फूल बनने से पहले के वस्ता बुक्की में सूंडिया परवावी रहती है जो बुक्की को खाती रहती है जिनके और किसान का ध्यानी नहीं जाता है उसमा दिस्तिक पास में पोदो पर फूल दिखाई नहीं देती है यह सूंडिया फूलों और फूलों को खाती र को ही सपरे करूआ अंता किसान भाई बरसांत आने या पानी लगाने का इंतिजार ना करें ट्रेसर के पहले जटकाओ के बाद सतर मिलिमेटर ट्रेसर या डेड़ सोग्राम टाकुमी पट्टी एंकड का सपरें दस से पंदरा दिन के अंतराल पर दुराते रहे उस पवस्ता मे अनपी के उनिस उनिस के गोल था पचास मिलिम लिटर पलाइनो फिक्स का पर तियंकर चिटकाओ अपसे दोराई जब फल या टिंडे बने आरम हो जाए तो उसमें तेरा जिरो पन तारिस की सपरें को कम से कम दो बार दोराई जिससे फलों को अधिक खुराक मिल सके इस से आ आज हम बात काते देसी कपास की विगानी खेति के बारे में नंबर एक देसी कपास की बिजाई के लिए उप्यूकत समय नंबर दो खेत का चुनाओ नंबर तीन मिट्टे की जांच नंबर च्यार पाने की जांच नंबर पांच बूमी नंबर चै जलवायू नंबर साथ खे प्रसल की बुआई, नंबर ग्यारा प्रसल की बुआई, शिचित था ऐसी चेतरों में, नंबर बारा खर्पतवार की रोगताम, नंबर तेरा तिस दिन बाद शिचाई, नंबर चोदा तिस दिन बाद निराई या गुडाई, नंबर शोड़ा तिस दिन बाद शिचाई, या फिर वर्षा, नंबर पंदरा जलगा प्रबंदन, नंबर शोड़ा केटवा रोगा प्रबंदन, नंबर सतरा सप्रे, इंटी कलोराइड, मौनू, आसाटा, फंगस के लिए कॉपर ओक्सी कलोराइड, इतियादी, वैफल फुलो के बढ़वार के लिए टोनिक का प्रियोग, नंबर एक प्लैनो फिक्स, नंबर दो कल्टार, नंबर सतरा, फसल में खाद का उप्योग, फिर चुनाई, फिर बंदारन, ये मुख्य स्टैप है जो देशिक वास की फसल में उप्योग किये जाते हैं, अब हम बात करते हैं, देशिक वास की पुरी उग्यानिक हैती के बा युकर्च में एपरेल वा मही मिनना होता है, बजार में कपास की बहुत सी वरायटिया उप्योगत होती है, अपरेल महीने के विजाए के लिए हम गेती वरायटी, वह 15 मही के बाद हम तेशिक कपास के लिए पचेती वरायटी का ही चुनाव करते हैं, नंबर दो खेत का ताकि सर्सों के फाने अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाए, फिर आप एरो की साहता से एक दो बार अच्छी तरह जुताई कर दे, फिर आप लेजर लेवलर की साहता से खेत को समतल कर दे, ताकि खेत किसे चाही अच्छी तरिके से हो जाए, अब हम बात करते हैं देशिक कपास की खेते के लिए मिट्टे की जांस सबसे पहले अपने खेत की मिट्टे की जांस करवा ले जिससे हमें यह पता चल जाता कि मिट्टे में किन-किन पॉसकत्तों की कमी है और खेत की मिट्टे किन-किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टे में कौन-कौन शिपस जैसे गहूं चना अरहर सरसों राया बर्सीन गन्हा अलू मक्का बाजरा कपास त्यादी मिट्टे की जांसे में यह पता चल जाता कि इसका प्याचमान कितना है जैसी कपास की विजाई फासपोर्स वा पॉटास विजाई के समाँ प्याचमान अगर फासपोर्स विजाई पर नहीं डाली गयी है तो बौकि पर पौरे मितलब फूल आने पर पौरे आदि नार्ट्रोजन बोकि के सममान करे पंदाड़े से साड़े स्मान पशह शन्न आयट की अगर आप फसल की बिजाई के लिए नेरी पानी का इश्टियमाल करते हैं तो यह अई परकार की फसलों के लिए बहुत अच्छा है और इसमें बीजगाउं कुरन सो परतिसर तक हो कि अगर आप वर्시 आगे बाध वसल न करते हैं तो भीज में ऊकौन तो वियुस 가격 शपरती सत्क हो जाता है कि अगर आप बजेत में कुछ कि फोलन के पानी का इस्तियमाल करते है तो अप फ श्रुष करते हैं तो आप बीज कांकूर्ण 100% तक हो जाता है, अगर पानी का पीपियों में एक जार से जादा है, तो इसमें बीज कांकूर्ण सही तरिक्के से नहीं हो पाता है, इससे हमारा नुक्सान हो जाता है, इसलिए पानी की जांच करवाना भी बहुत जुरूरी है, कपास की खेति के लिए बूमी का चुनाओ कपास की खेति के लिए अच्छी जल दारण और जल निकास समतावाली बूमी होनी चाहिए जिन सेत्रों में वर्षा कम होती है वहां इसकी खेति अधिक जल दारण वाली समतावाली मट्टियार बूमी में की जाती है जहां सिचाई की सुविद्धाइं उपलब दो, वहां बलूई वा बलूई दो मत मिट्टी में इसकी खेत्टी की जा सकती है, यह अलकी अमली यह उम सारी भूमी में उगाई जा सकती है, इसके लिए उप्यूकत पीयच मान साढ़े 5 से 6 है, अलांकि इसकी खेत्टी साढ़े 8 पीयच मान तक वाली भूमी में अच्छी तरह शेक की जा सकती है, कपास की खेत्टी के लिए मोसम होय है, जलवायू, यदि परियापत सिचाई सुविद्धा उपलब दो, तो कपास की फचल को मई मा में ही लगा जा सकता है, सिचाई की परियापत उपलब दाना होने पर मा कपास की उत्म फचल के लिए आदरस जलवायू का उनाव सकता है, फचल के उगने के लिए कम से कम 16 degree centigrade और अंकुरून के लिए आदरस तामान 32-34 degree centigrade होना होना चीता है, इसके बढ़वार के लिए 27 degree तामान होना चीए, फल्लक तिस समय दिन का तामान 25-35 degree centigrade और राते ठंडी ह होनी चीए, कपास के लिए कम से कम 50 degree centigrade सेंटीमेटर वर्षा का होना आविश्यक है, 125cm से अधिक वर्षा का होना कपास के लिए अनिगारक होता है, खपास की उनत खेति के लिए खेत के त्यारी उत्री बात में कपास की खेति मुक्षाया दारी तो होती है, इन चेतरों में ख चीए, चार अलकी जुताई कर पट्टा लगा अगर भुवाई करने चीए, कपास का खेत त्यार करते समय इस बात का जहां रखना चीए, कि खेत पूर्णत्या समतल होता कि मिट्टे की जल दानवा जल निकास हमता दोनी अच्छी हो, यदि खेतों में कर्पतवार की मिटने वाले हल्सी, रवी फसल की कटाई के बात करने चीए, जिसमें पतवार नश्ट हो जाते हो, वर्सा जल का संच्छा अधिक होता है, इसके बाद तीन से चार बार एरो चलाना काफी होता है, बौई से पहले खेत में पट्टा लगाते है, ताकि खेत समतल हो जारी या पर आप लेजर लेवलर की साथा सेकेत को समतल कर सकते हो, अगर आप गोपर की खाथ का इस्तियमाल करते हो तो आठ से दस ट्रोली एक अंकट के लिए परियापद रते है, या खाथ मिट्टी में अच्छी तरह मिला कर जमीन को समतल कर दे, अब हम बात करते हैं फसल पति या प्रमुक कारकों में से एक फसल चकर एक मत्तो पूर्ण स्थान रखता है, फसल चकर अपनाने का मुख्या देश्या प्राकतिक सहसादनों का उप्योकत करके उसमें अधीक फसल उत्पादन करना होता है, किसी भी खेत में फसल को अदल बदल कर बोना, एरफेर कर बोना फसल चक्र कहलाता है, ऐसा करने शें मर्दा के उरुक्ता सक्रेख सब्गशा का थिमायस के मुष्य के बहुत इस थी होती है। किसी भी खेत में एक निष्चित श्मयँने में उसी मर्दा के उरुक्ता साय शक्रेख सब्गर रहते हैं। किस चेतर की भूमी जलवाई यूए इन्य अत्तावर्णिकारकों के दार पर विविन फसल चकर अपनाया जाते हैं एक अच्छे फसल चकर को अपना करें ये खिसान अपनी भूमी में अधिक से अधिक लाप कमा सकता है फसल चकरों की संक्यातीन होती है एक वर्षिय फसल चकर जैसे मक्का के बात गया हूँ दो वर्षिय फसल चकर जवार बरसीन दान मक्का इसके तरिक्त फसलों के चकरों के दारपत फसल चकर को वर्गिकत किया गया है रविक की फसल में अपनाया जाने वाले फसल चकर ख्रेब की फसलों में अपनाए जाने वाले फसल चक्र और जैद की फसलों में अपनाए जाने वाले फसल चक्र फसल चक्र के सिधान्त उतले जड़ड़ वाली फसलों के बाद गेरी जड़़ वाली फसलों को उगाना चीए देख खाद के आउसकते वाली फचलों के बाद कम खाद के आउसकते वाली फचलों को उगाना चीए फलीदार फचलों के बाद एफलीदार फचलों को उगाना चीए कर्शी सहसादनों का प्रियोक समता पूर्ण डंग से करना चीए बुम्य कटाउ से प्रभावीहद फॉस्चतर्ण में प्रसल्चक्र में न्याच्छु परती को समाया त्लाप। प्रसल्चक्र एल्भाव के खृत-तुर्में एक निशत정 समय होनब उत्पाद में वर्दी ह attitudes होती ह più विविन फसलों का कर्या करने निच्चित हो जाने ते उनके आफशक बीज का थता कर पत्माने सीन आदिका उंचित समय के उनसार पिरियोग किया जा सकता है। फसल चकर में गैरी कम उतली वाली जड़ों के समयलित होने के काण बूमे क्यों पुर्गी सिता थता निच्चे की सत्य से पुशक तत्यों का फसल चकर द्वारा उंचित वह तेजी से आफ़सुशन होता है। एक फसल चकर को अपनाने से मर्दा सरक्षन में कमी आती है क्योंकि फसल चकर में आच्छा दजन फसलों को समयलित किया जाता है। कर्शकों को वर्ष बर कर्या करने का आफसर मिलता है। फसल चकर के एलाब मर्दा के उरुकता सक्ति में वर्द्य होती है, मर्दा के बहुतिक रसायनिक तदाज़विक गुणों में सुधार होता है, सगन फसल चकर को अपनाने से भूमी में जुआस पदात की मातरा में वर्द्य होती है, उन्चित फसल चकर को अपनाने से भूमी म बीज का उप्शार, बीज की मातरा, हमें अपने खेट में फसल की बिजाए करते हैं ऐसे बीज का चुनाव करते हैं जो कि अपने चैतर और एरिया के इसाप से ठीक हो, बीज का चुनाव में मिट्टी समय वानिकर धू करना होता है, क्योंकि दोम्ट मिट्टी के लिए लग र पानी के साब से ज्यादा उत्पादन देती हो हम एक ऐसी कंपनी के बीज का सुनाओ कुरना था जो कंपनी सरकार्गे द्वारा रिजिस्ट्र हो जैसे राशी यूशी सक्ति वर्दक बीज खरिद्यस में हमें बीज का पक्का भी अवस्या लेना चीए जिसे की बीज के डूपलिकेट होने के चांज कम होते हैं और एक अच्छा ओरिजिनल बीज हमें एक अच्छा उत्पादन देता है अब हम बात करते हैं बीज के उपचार गी हम बिमारी की रो इंसेक्टिसाइड की द्वाईयों से उपचार करते है इसाटिस द्वाईयों के उपचार का मतल्ब कि इनसेक्ट की बिमारी coffee में लीए जаша करते हैं ऑumental क्यों को पेदावार करते हैं अब हम बात करते हैं बेज की मातरा हम देशीखकाश की विजय की लिए एक अंकड दो की विजाई करते हैं वो संकर किस्मों की वराइटियों में हम ये दो पैकट की विजाई करते हैं अगर हम देशी कबास की देशी वराइटियों करते हैं तो हम एक अंकड में लगबग 2-3 किलो भीज की विजाई करते हैं लगबग सभी संकर किस्मों का ही विजाई करते हैं क्यों देशी कपास की उनत किसमें हैं HD 107, HD 123, HD 324, HD 432, वसंकर किसमें AAH 1, AAH 32, वाक के आर 64, यह देशी कपास की उनत किसमें हैं जो बहुत बढ़िया उत्पादन देती है HD 324, इस देशी कपास की किसम के पुद्दे लारंगे, पत्ते का मद्यम और रंग लाल होता है, इस किसम के फूल गुलाबी रंगे, फूलों के अंदर गैरे लारंगे, बेयुम प्राकन पिले रंगे होता है इसके पुद्दे में 324, मजबूत वानस्पतिक सखाय होती है, ओसद पादावार 9-10 कुंडल परतियां कड़ है, इसके रेस्चे के ओसद लंबाई 15-16 मिनलीमेटर और रूवी का पतिसत ब्याड़ी से है, यह किसम पकने में 115-188 देन लेती है, इसलिए कपास ग्यों पसल करके लिए पिकते है, इदि इस किसम के बुवाई या बिजाई 15 अपरेल मा के पहले पकोड़े में की जाए तो अधिक पैदावार के साथ साथ रेस्चे के गुणमत्ता में भी अच्छी सुधार होती है, बिजाई या फसल के बुवाई, बिजाई अगर आप मशीन के साथ थाख एक साथ कर सकते है, बिजाई सुबह या शाम के समय करनी चीक, बिजाई के समय या लाइन से लाइन के दूरी 3 फूट बिज से बिज की दूरी 1 फूट, बिजाई की गरहाई 8-10 संटीमेटर रखनी चीक बिजाई के समय बीज गिली मिट्टी में ही डुलना चीर, वह इसके पूरपान से 6 cm जमीन की पर चड़ जानी चीए ताकि बीज गा जर्विनेशन अच्छी तरिक्के से होसके और बीज गांकूर्ण सही तरिक्के से होसके फसल की बॉए इस चित था ऐसे चित चेतरों में नहरी पानी से की जा सकती है वह ऐसे चित चेतरों में वर्षा के अदार पर इसकी बीजाई की जा सकती है खर्पतवार की रोक्ताम के लिए हमें विजाई के तुरुंत बाद पैंडा में लिथियां 30% इसी का ही चिटकाओ करना चीए 500 mm द्वाई को 500 लेटर पानी में उसका गोल मना कर उसके उपर एक अंकड में उसका चिटकाओ करना चीए इस से कर्पतवार वाँ जर्मिनेशन नहीं होगा अब बात करते हैं कपास की कित्थे के लिए निराई गुडाई है उसकाई पहले निराई गुडाई उंकूर्ण के 20 से 25 दिन के बाद करने चीए यदि फसल में सिचाई की जूट पड़े तो अलकी सिचाई करने चीए इससे कीट वा रोग आसर कम रहता है वह यह अच्छी पैदावार होती है वहीं अगर बारिस ज़्यादा हो जाए तो हमें सिचाई की आउसकता कम पड़ती है जल परबंदन कपास की खेती में जल का परबंदन भी होना बहुत जूरूरी है क्योंकि अगर ज़्यादा वारिस हो जाए तो हमें जल निकास का परबंदन करना चीए यह आप पंप की साइटा से कर सकते हो कपास की खेती के लिए खा दें औरक कपास की उननत किसमों के अच्छा पैदावार के लिए परती एक्टेर नाइट्रोजन 80-120 kg, फासपोर 40-60 kg, पुटास 20-30 kg, सलफर 25 kg देना चीज़, जब किसंकरवा बीटी किसम के लिए परती एक्टेर नाइट्रोजन 150 kg, फासपोर 45 kg, पुटास 40 kg, वेवं सलफर 25 kg प्रिया बराबर बागों में 30-90 दिन के अच्छा पर देना चीज़, फासपोर 40-60 दिन के बाद देना चीज़, अच्छी पैदावार के लिए अब हम बात करते हैं कपास की पसर में लगने वाले मुक कीट, गुलाबी सुन्डी कपास की पसर के लिए कर कोई सबसे बड़ा दुस्म कीट है तो वह है गुलाबी सुन्डी जो अपना पूरा जीवन उसके पोदे पर बिताती है, यह कपास के छोटे पोदे कलीवब फूल को नुकसान पुजा कर पूरी पसर को नश्च कर देती है, इसका परकोप हर साल होता है, प्रबंदन इसके नियंतरन के लिए कोरो मंडल के कीट ना सकते फेंडाल, 50% इसी का चटकाव कर फेंडाल एक भू, आयामी कीट ना सकता है, यह कीडे पर लंबे समय तक नियंतरन रखता है, इसके लाओ इसमें तेज देखी गंद होती है, जो वैसके कीट को अंडा देने से रूपती है, शपेद मक्ही, यह कीट देखने में पीले रंगा होता है, लेकिन इसका शरीर स्पेद मौम जैसे पाउडर से डखा होता है, यह पो देखी पत्तियों पर एक चिप्स पा तरल पदार छोड़ता है, यह पत्तियों का रस चुचता है, परबंदन, स्पेद मक्ही कीट परबंदन के लिए कोरो मंडल का फिनिय केटनासक का पिरियोकरे, फिनियों में दो अनुकी केटनासकों की जोड़ी है, जो दो विविन कारे से लूशिये काम कर सकते हैं, इसके इलावे यह पाइट वर्हानिक प्रभावशी यूकत है, जिसमें क्यूडों का तुन तो और लंबे समय तक समावत करना की समता होती है यह सपेद मक्य के सभी चड़नों जैसे अंडा निफ वैसे को एक बार में समादान उपलत कराता है, इसके प्रती अंकट 400-500 mm की मातरागी जोड़त पड़ती है, अब हम बात करते हैं महू यह फिट किट की यह बहत कॉमल कीट होता जो दिखने में मटमेले रोका होता है, मह प्रोमंडल के फिन्यों किट नाशक का चिटकाओ करें, अगर आप दूसरे किट नाशक का चिटकाओ कर सकते हो तो आप डोक्टर की सहितास के नुशार, तेला कीट काड़े रंगा या किट पुद्धों की पत्यों को खुचकर इसका रस पी जाता है, इसके लिए बाजार म देखने में पांच बुजाय कर और पीले रंगा होता है, इसके केट के आगे के पंको पर एक काला दबा पाया जाता है, जो कपास की शिचुएं वशक अवस्ता में पत्यों का रस चुचता है, जिससे पत्या पीली पढ़कर सुखने लगती है, परबंद इसके केट के दस पीले पर पंच लगाने चीए, इसके अलाव 5 mm नीम तेल को 1 mm टिनोफाल या सेंडोविट को परती लेटर पानी के साथ गोल बना कर अच्छटकाव करें, मेले भग इस परजात्ती के के केट की मादा पंक वीन होती है, वहीं इसका सरी स्पेद पावडर से डगा होता है अलागि इस कीट के स्रीर पर काले रंगे पंक होते हैं तो खाओ तन्य फूल, पूड़ी प्रणवर्थ तता गेंटो का रच्चु जाता है, इसके बाद इस मिठा चिपश्वा प्रदा छोड़ता है, इस कीट प्रबंदर के रोकताम के लिए पूरे खित के आसपास पीले पर पंच लगाते हैं, अब हम बात करते हैं कापास की पिसले में लगने वाले प्रमोक रोग। पीले पड़ जाते हैं, याक पास की सहपतियों और घंटों को भी नुक्सान पुंजाता है, इस रोक एकांड घंटा समय से पहले ही खुल जाता है, जिस सेरे सा खराब हो जाता है, इसके रोक थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना सकाही प्रियोग करें, नमबर दो, मायरो ठीश्यम पत्ति दबारोग, इस रोक के कांड पत्तियों पर ललके और बाद में बड़े बुरे दब्बे बन जाते हैं, इसके बाद पत्तियां तोटकर निच्चे गिर जाती है, इससे 25-30% उत्पादन में कमिया जाती है, रोक थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना सका पत्ति दबारोग, इसके रोक पत्तियों पर अलके पूरे रंग के दब्बे बन जाते हैं, इसके काना कर में पुत्तिया तूटकर गिर जाती है, ठंडे में इस रोक उगरता दिक रोक थाम के लिए नुश्य सिद्ध किटना सका ही या डॉक्टर के प्रामर्स के इनुशार पारिक कीटनास का प्रियूग करें। नमबर चार पूद अंगमारी रोग यह रोग पूद्धे कि मुशले जोड़ों को छोड़कर मुल्त तंतों को नुकसान पुचाता है जिसके एक पूद्धा पूद रूजाता है। रोग थाम के लिए उन्हों सिद्ध कीटनास का ही प् या फिर आप टाटा असाटा पर सास परसंट इसी का चटखाओ करें अगर आप फंगस की द्वाए की बिमारे के लिए रोक थाम के लिए चटखाओ करते हैं तो आपको प्रोक्षी क्लोराइड का ही प्रियोग करें अगर आपके खेत में फल-फुलो की संक्या को बढाना चाता हो तो फ्ल low इसे टोनेड का प्रियोब करें जो खेत Mus Extreme Light के भूरी मातरह में जबधर्दस्त वर्दी करता है हुआ है जाकित फल-फुलो के संख्या में कि दिशंबर के पहले सब तक तक हो जाती है इसकी उत्पादन की बात करेता है तो फिर इसका बंडान कर लिया जाता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर कमेंट ये बैप अवाय बाइबे बाते है अवायट है अवायट राह जो है झाल राते है श्यादा नहींग करेद्ट कर दो दो आँसे मेंट